Everyone, welcome back to our class. Last class में आपने जो पॉलिटी की हमारी हुई थी, इसमें हमने प्रधानमंत्री तक अपना कंप्लीट कर लिया था। आज है हमारे पास संघीय मंत्री परिषद। जो मंत्री परिषद होती है उसमें क्या-क्या बातें आपको ध्यान रखनी है। सबसे पहला दो टर्म आपको ध्यान रखने हैं, एक होता है मंत्री परिषद और दूसरा होता है आपका मंत्रिमंडल। तो इसमें क्या अंतर है, परिषद और मंडल में क्या अंतर है? तो मंत्री परिषद जो होती है उसमें तीन टाइप के मंत्री आते हैं, एक तो कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और उनके उपमंत्री। तीन टाइप के हो गए, कैबिनेट, राज्य और उपमंत्री। लेकिन जो मंत्रिमंडल होती है इसमें केवल कैबिनेट मंत्री ही आते हैं। तो ये अंतर आपका हो गया मंत्री परिषद और मंत्रिमंडल में। अब क्वेश्चन बनता है कि मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन है? तो ये अध्यक्ष होता है हमारा प्रधानमंत्री। और शपथ कौन दिलाता है? तो शपथ इनको भी राष्ट्रपति दिलाता है, प्रधानमंत्री को भी राष्ट्रपति ही दिलाता है। और अगर क्वेश्चन ये बहुत बार आ चुका है, हर किसी में आ रहा है कि छः महीने का, कि कोई मंत्री अगर अपने पद, पद पर कितने दिन तक एब्सेंट रहेगा कि उसका जो पद है उसको निरस्त कर दिया जाएगा छः महीने का। ये मोस्टली बहुत बार रिपीट हो चुका है। अब वरीयता क्रम की जो प्रायोरिटी दी जाती है या वरीयता होती है, सबसे पहले ऊपर आते हैं कैबिनेट मंत्री, उसके नीचे आते हैं फिर राज्य मंत्री और फिर आते हैं हमारे उपमंत्री। तो हमारे uttarakhand से जो कैबिनेट मंत्री हैं निशंक जी, रम, पोखरियाल निशंक जी, वो कैबिनेट मंत्री है और उनके पास कौन सा डिपार्टमेंट है हमारा, एच आर डी। अब है मंत्रिमंडल। अभी मंत्रिमंडल बोला था मैंने, मंत्रिमंडल का जो गठन किया जाता है उसमें केवल क्या होते हैं, केंद्रीय मंत्रीगण होते हैं, यानी कि कैबिनेट के मंत्री होते हैं। अब मंत्रिपरिषद के खिलाफ पहला अविश्वास प्रस्ताव कब लाया गया था? 1963 में मंत्रिपरिषद के खिलाफ पहला अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। और एक और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि स्वतंत्र भारत की जो प्रथम मंत्रिपरिषद बनी थी उसमें कितने सदस्य थे? तो उसमें सदस्य थे आपके 36 मेंबर थे। और जो एकमात्र महिला उस टाइम पे थी, एकमात्र महिला सदस्य थी, ये थी हमारी राजकुमारी अमृत कौर। अब प्रथम जो गृह मंत्री बने थे ये थे हमारे, यहाँ पे मैंने लिखा है इसका, सरदार वल्लभ भाई पटेल। ये आपने देखा होगा कि जो रियासतें थी उनको उनका एकीकरण करने का काम किसने किया था, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने। और प्रथम प्रतिरक्षा मंत्री थे सरदार बलदेव सिंह जी। तो बलदेव से आपको लग रहा होगा कि ये बल, इसमें बल ज़्यादा होगा तो रक्षा कर सकेगा, तो प्रतिरक्षा मंत्री कौन हो गए हमारे, सरदार बलदेव सिंह। और जो आज तक की हिस्ट्री में प्रथम जो पद त्याग जिन्होंने किया है वो कौन थे, श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे, जिन्होंने अपने मंत्री पद का त्याग कर दिया था। शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी थे। ये पाकिस्तान के समर्थन में नहीं थे, ये पाकिस्तान नहीं गए थे और ये इंडिया में ही रहे थे।
अब अगर मंत्रिपरिषद के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाना है तो कितने सदस्य उसके लिए लोकसभा में होने चाहिए कि जो अविश्वास प्रस्ताव ला सकते हैं, तो उनकी संख्या होती है पचास। पचास से अगर कम होंगे तो अविश्वास प्रस्ताव नहीं ला सकते हैं। अब अभी मैंने एक शब्द यूज़ किया था मंत्रिमंडल, तो इसका प्रयोग जो हमारे संविधान में है कहाँ किया गया है और कितनी बार किया गया है, तो इसका प्रयोग केवल एक बार किया गया है अनुच्छेद तीन सौ बावन में। अब अनुच्छेद तीन सौ बावन मैंने आपको बताया हुआ है, आपातकाल से रिलेटेड है, आपातकाल के चैप्टर में इसको आप डिटेल में पढ़ेंगे। और संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन, इस रिपोर्ट को किसके द्वारा लाया गया था? गोपाल स्वामी आयंगर। आयंगर से आपको ध्यान आ जाना चाहिए कि ये उपाध्यक्ष भी थे, प्रथम लोकसभा उपाध्यक्ष आयंगर। अब है प्रमुख पदाधिकारीगण। प्रमुख पदाधिकारीगण में आप पढ़ोगे एक तो कैग हो गया, जैसे अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया हो गया, ये सारी चीज़ें आप इस चैप्टर में पढ़ोगे। अब एक क्वेश्चन बनता है कि संविधान का ऐसा कौन सा पद है जिसका उल्लेख संविधान में कहीं किया ही नहीं गया है, तो ये है आपका उप प्रधानमंत्री। इसका उल्लेख कहीं भी संविधान में नहीं किया गया इस पोस्ट का, लेकिन फिर भी हमारे देश में बनाए जाते हैं। और सबसे पहले जो उप प्रधानमंत्री बने थे ये बने थे आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल, ये प्रथम गृह मंत्री भी बने थे। और दो दो उप प्रधानमंत्री एक साथ किसके किसके टाइम पे थे, तो ये बने थे मोरारजी देसाई के टाइम पे। और इसी से आपको मोरारजी से ध्यान भी आ गया होगा कि सबसे वृद्ध भी यही थे, सबसे बूढ़े जो प्रधानमंत्री थे, और गैर कांग्रेसी भी मोरारजी ही देसाई ही थे। अब है कि एक दल तो हमारे यहाँ जैसे एक दल है जिसको लोकसभा में बहुमत मिलता है तो उसका नेता प्रधानमंत्री बन जाता है, दूसरा दल बनता है हमारा विरोधी दल। तो विरोधी दल को कितने प्रतिशत वोट मिलने चाहिए कि मिले जाने चाहिए कि उसको मान्यता प्राप्त विरोधी दल कहा जाएगा, तो उसे मिले जाने चाहिए दस प्रतिशत वोट, वोट कुल जो वोट मिले हैं उनका दस प्रतिशत उसे उसके सदस्यों की संख्या होनी चाहिए। जितने भी लोकसभा में सदस्य होंगे उसका दस परसेंट उसको मिला जाना चाहिए कि उसके दस परसेंट सदस्य जीत के आए। अब जो विरोधी दल का नेता होता है उसको किस किस टाइप की सुविधाएं मिलती हैं, तो उसको कैबिनेट मिनिस्टर के समान जो है सुविधाएं मिलती हैं। प्रथम जो विरोधी दल के मान्यता प्राप्त नेता थे वो थे राम सिंह, राम सुभग सिंह। अब आता है हमारा महान्यायवादी या फिर अटॉर्नी जनरल। इसको बोला जाता है विधि परामर्शदाता, यानी कि जो विधि या कानून से रिलेटेड जो भी सरकार की बातें होती हैं उनको परामर्श कौन देता है, उसके संबंध में परामर्श कौन देता है, अटॉर्नी जनरल या फिर महान्यायवादी।
और इसकी जो नियुक्ति है वो कौन करता है? भारत का राष्ट्रपति। और इसके बारे में किसमें कहा गया? अनुच्छेद 76 या फिर 76 में। इसकी विशेषता क्या होती है कि ये संसद का सदस्य तो नहीं होता है, लेकिन इसको कुछ राइट मिले होते हैं, यानी कि ये संसद की एक्टिविटी में भाग ले सकता है। इसको संसद को संबोधित करने का अधिकार होता है, मतलब ये राज्यसभा और लोकसभा दोनों में बोल सकता है, लेकिन वोट देने का अधिकार महान्यायवादी को नहीं होता है। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि निम्न में से किसको, निम्न में से कौन संसद का सदस्य नहीं होता है लेकिन उसे संसद की गतिविधियों में भाग लेने का अधिकार है या संसद में बोलने का अधिकार है। तो आपको ऑप्शन में महान्यायवादी मिल जाएगा, कैग मिल जाएगा या अन्य ऑप्शन भी मिल जाएंगे। तो उसका ऑप्शन क्या, उसका आंसर क्या होगा आपका? महान्यायवादी। और इसका पद कब तक रहता है? जब तक राष्ट्रपति की इच्छा होगी, यानी कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक ये अपने पद पे बने रहते हैं। अगर राष्ट्रपति ने चाहा तो राष्ट्रपति इसको दूसरे दिन भी निकाल सकता है। अब है भारत सरकार का सर्वोच्च शासकीय अधिकारी कौन होता है? तो ये होते हैं कि भारत के जो मंत्रिमंडल होते हैं उनके जो सचिव होते हैं, सचिव क्या होता है? भारत का सर्वोच्च शासकीय अधिकारी होता है। फिर है कि लेखा प्रणालियों का प्रधान कौन होता है? तो ये होता है भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, इसे कैग भी कहा जाता है, CAG। और राज्य की सरकार को कैग का जो काम होता है वो अपनी क्या करता है, रिपोर्ट्स देता है, और इस ये रिपोर्ट देता है अपनी लोक लेखा समिति के द्वारा। और लोक लेखा समिति का अध्यक्ष मैंने कल आपको बताया था कि ये बिल्कुल अलग होता है, ये विपक्षी दल का नेता होता है। ऊपर आपने पढ़ा अभी महान्यायवादी, अब होता है महाधिवक्ता, ये होता है एडवोकेट जनरल। अटॉर्नी जनरल होता है केंद्र का और एडवोकेट जनरल होता है राज्य का, यानी कि जो काम अटॉर्नी जनरल के केंद्र से रिलेटेड है वही एडवोकेट जनरल के राज्य से है। मतलब कि कानूनी विषय पर, तो राज्य को कानूनी विषय पर परामर्श कौन देगा? Advocate general. अब है कि वित्तीय ले, लेन देनों के लेखाकरण का जिम्मेदार कौन होता है? तो ये होता है कैग, नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक। कैग की नियुक्ति भी राष्ट्रपति करता है। इसकी फुल फॉर्म है कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल। और सेवानिवृत्ति कब होती है? छः वर्ष, या तो अपनी जो पो, पोस्ट है उसमें वो छः वर्ष तक पूरा कर लिया हो, या फिर अगर उससे पहले वो पैंसठ वर्ष की आयु को पूरा कर लेगा तो वो पहले रिटायर हो जाएगा। अब देखिए कैग की रिपोर्ट के आधार पर ये है अपना कार्य, ये देता है लोक लेखा समिति को देता है अपनी रिपोर्ट, और इसको संसदीय प्रहरी यानी कि वॉच डॉग भी कहा जाता है संसद का। और कंसोलिडेटेड फंड पर किसका नियंत्रण होता है? कैग का। भारत का जो कंसोलिडेटेड फंड है, उस संचित निधि है, उस पर नियंत्रण होता है कैग का। लोक लेखा समिति की बैठकों में भाग भी लेता है और लोक निधि का अभिभावक किसे कहा जाता है, वो भी कैग को ही कहा जाता है। अब मैं यहाँ पे आपसे कुछ सम, जो समितियों की बात करी थी, जैसे लोक लेखा समिति हो गया, वो क्या होती है और उनमें सदस्यों की संख्या कितनी होती है। तो लो इसमें सदस्य पूछे जाते हैं, जैसे एक ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे आप ब्लैंक देख रहे होंगे कि लोक लेखा समिति, इसमें सदस्यों की संख्या 22, जिसमें से 15 लोकसभा से और 7 राज्यसभा से हैं। प्राकलन समिति 30 सदस्य हैं और 30 के 30 किसमें हैं? लोकसभा से। तो एक क्वेश्चन भी बना जाता है कि निम्न में से किस समिति में राज्यसभा से कोई सदस्य नहीं होता है, तो वो समिति है प्राकलन समिति। और लोक लेखा समिति और प्राकलन समिति को आपस में जुड़वा बहनें कहा जाता है। तो क्वेश्चन कुछ भी बन सकता है कि प्राकलन समिति की जुड़वा बहन किसे कहा जाता है या फिर लोक लेखा समिति की जुड़वा बहन किसे कहा जाता है। फिर है विशेषाधिकार समिति, यहाँ पे आप सदस्यों की संख्या देख सकते हो। प्रवर समिति, सार्वजनिक उपक्रम समिति, फिर संयुक्त प्रवर समिति और नियम समिति। अब उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन है, कब जो एग्जाम में पूछे गए हैं पहले भी, कि लोक लेखा समिति का गठन कब हुआ था सर्वप्रथम, तो ये हुआ था 1921 में। और किसके तहत हुआ था? भारत सरकार अधिनियम 1999। इसको क्या बोलते हैं, पहले भी बताया है, मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। और इसी में क्या हुआ था, राज्यों में दोहरा, प्रांतों में दोहरा शासन कब हुआ था, 1919 में हुआ था। अब देखिए क्वेश्चन है कि राज्यसभा का सदस्य किसमें नहीं होता है, प्राकलन समिति में। और इसका गठन कब हुआ था, 1950 में, जिसकी जुड़वा बहन किसको कहा जाता है, लोक लेखा समिति को। अब जो लोकसभा अध्यक्ष होता है वो किसका, लोकसभा जो स्पीकर है या अध्यक्ष है वो किसका अध्यक्ष होता है, वो होता है नियम समिति का। बाकी मैंने आपको लोक लेखा समिति का अध्यक्ष भी बताया कौन होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विपक्षी दल का नेता। फिर आता हमारे पास सर्वोच्च न्यायालय के आर्टिकल 124 से 147 तक आपका सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के बारे में कहा गया है। जो भारत का संघीय न्यायालय था, सबसे पहला फेडरल कोर्ट था, वो कब बना था? वो बना था 1937 में। और किसके तहत बना था? भारत सरकार अधिनियम 1935। और उच्चतम न्यायालय का उद्घाटन कब हुआ था? सुप्रीम कोर्ट है जो हमारा दिल्ली में, उसका उद्घाटन कब हुआ था? 28 जनवरी 1950, यानी कि जब हमारा संविधान लागू हुआ था उसके दो दिन बाद। संविधान का संरक्षक किसे कहा जाता है? ये भी सुप्रीम कोर्ट सर्वोच्च न्यायालय को कहा जाता है। अब है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो ये राष्ट्रपति करता है। और जो उस उसके अलावा वहाँ अन्य न्यायाधीश होते हैं, एक तो मुख्य न्यायाधीश होता है और अन्य न्यायाधीश होते हैं। तो अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? ये भी राष्ट्रपति करता है, पर किसकी सहमति से करता है? मुख्य न्यायाधीश की सहमति से राष्ट्रपति अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। अब अगर सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश किसी को किसी को बनना है तो उसको क्या क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए? तो 10 वर्ष का उच्च न्यायालय का उसे एडवोकेट होना चाहिए। ये क्वेश्चन बना है किसी एग्जाम में कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए कितने वर्ष का उसे उच्च न्यायालय में वकील या एडवोकेट होना चाहिए? तो 10 वर्ष का। अधिकतम आयु कितनी है? 65। और जैसे कि हम महाभियोग से या इम्पीचमेंट से राष्ट्रपति को हटा सकते हैं, वैसे ही महाभियोग सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पे भी लग सकता है, उसे राष्ट्रपति अपने पद से हटा सकता है। और महाभियोग संसद के किसी भी सदन द्वारा लगाया जा सकता है। अगर सैलरी की बात की जाए तो मुख्य न्यायाधीश को मिलते हैं एक लाख रुपए, जबकि अन्य न्यायाधीशों को नाइन्टी थाउजेंड। और न्यायाधीशों की संख्या देखी जाए तो जब स्टार्टिंग में न्यायालय बना था तो मूल रूप से एक मुख्य न्यायाधीश था और सात अन्य न्यायाधीश थे, लेकिन वर्तमान में क्या है, एक मुख्य न्यायाधीश है और तैंतीस अन्य न्यायाधीश हैं। ये जो पहले इसमें तीस थे, बट 2019 में इसमें संशोधन हुआ था और उसकी संख्या तैंतीस हो गई थी। और अगर इनकी संख्या में वृद्धि कैसे की जा सकती है, वो भी संसद ही कर सकती है। संसद के दोनों सदनों में आपका विधेयक पारित होना चाहिए और उनकी संख्या में वृद्धि की जा सकती है। पहले भी मैंने ये क्वेश्चन बताया कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का यदि पद खाली हो तो कौन उसमें बैठ सकता है, तो वो सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। और ऐसे कौन से न्यायाधीश थे जिन्होंने कि कार्यभार संभाला था राष्ट्रपति का? जस्टिस हिदायतुल्लाह। अंग्रेजी भाषा का प्रयोग हमारे न्यायालयों में किया जाता है और कौन से आर्टिकल के तहत किया जाता है? आर्टिकल 348। जबकि राजभाषा में आर्टिकल 343 है जिसके तहत राजभाषा हिंदी मानी गई है। तो हिंदी का आर्टिकल कौन सा है? 343। अब एक क्वेश्चन है कि पीआईएल का फुल फॉर्म क्या है, तो इसका पूरा नाम है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। और न्यायिक पुनरावलोकन का अधिकार किसको होता है? ये भी उच्चतम न्यायालय को होता है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन बन सकता है? तो राष्ट्रीय मानवाधिकार अध्यक्ष का जो आयोग का जो अध्यक्ष है वो केवल भारत का जो सेवानिवृत्त मुख्य न्याय न्यायाधीश होगा सुप्रीम कोर्ट का, केवल वो ही बन सकता है। और किसके तहत बन सकता है? 1993 का जो अधिनियम आया था उसके तहत राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है, ह्यूमन राइट्स आयोग है, उसका अध्यक्ष केवल मुख्य न्यायाधीश बन सकता है। प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? हीरा हीरालाल जे कानिया। सर्वाधिक समय तक किन्होंने किया था? जो सर्वाधिक समय तक न्यायाधीश रहे हैं ये हमारे वाई पी चंद्रचूड़।
सबसे कम तक, सबसे कम समय तक जो न्यायाधीश रहे कमल नारायण सिंह। और पहली न्यायाधीश जो कि फीमेल थी, पहली महिला न्यायाधीश थी फातिमा बीबी। अब है हमारा उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट। हाई कोर्ट अगर uttarakhand के हाई कोर्ट की बात की जाए, uttarakhand के उच्च न्यायालय की बात की जाए तो ये कहाँ है? नैनीताल में। अब है भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या। तो भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या है 24। कई बारी दो राज्यों का एक ही उच्च न्यायालय होता है, बहुत सी जगह में ऐसा ही है। अब ऐसा कौन सा जो सबसे ज़्यादा न्यायाधीश कहाँ पे है, कौन से उच्च न्यायालय में है, तो वो है इलाहाबाद हाई कोर्ट में, और सबसे कम है आपके सिक्किम हाई कोर्ट में। ऐसा कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है, ये यूनियन टेरिटरी है जिसका अपना हाई कोर्ट है, तो वो है दिल्ली। अब कौन, किस अधिनियम के तहत कलकत्ता, मद्रास और बम्बई में हाई कोर्ट बनाया गया था, तो ये था भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम 1862। uttarakhand का हाई कोर्ट नैनीताल। uttarakhand उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो कि प्रथम महिला थी, ऐसी कौन सी महिला थी जो कि मुख्य न्यायाधीश बनी थी? लीला सेठ। और अगर किसी न्यायाधीश को एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय तक अगर न्यायालय में अगर उसका स्थानांतरण करना हो, ट्रांसफ़र करना हो, तो ये पावर किसके पास होती है? ये भी राष्ट्रपति के पास होती है। वेतन की बात की जाए तो मुख्य न्यायाधीश का नब्बे हज़ार, जबकि अन्य का होता है अस्सी, एटी थाउजेंड। अभी ऊपर आपने पढ़ा था सुप्रीम कोर्ट में मुख्य न्यायालय का एक लाख था मुख्य न्यायाधीश का, और अन्य का था नाइन्टी। यहाँ फिर दस दस हज़ार और कम हो गया है। अधिकतम आयु की बात की जाए तो सिक्सटी टू वर्ष, बासठ वर्ष में ये रिटायर हो जाते हैं। और जो भारत में चलित न्यायालय यानी कि मोबाइल कोर्ट का प्रावधान किसने दिया था, तो ये डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम ने दिया था। और तीन तलाक को गैर कानूनी सर्वप्रथम किसने माना था, तो ये भी इलाहाबाद हाई कोर्ट ने माना था। अब आते हैं हमारे राज्यपाल, मुख्यमंत्री। पहले हम देखते हैं राज्यपाल को। तो जैसे राष्ट्रपति होता है वैसे ही राज्यपाल, राज्य में राज्यपाल को माना जाता है। और जो राज्य की सारी कार्यपालिका की शक्तियाँ होती हैं वो राज्यपाल में निहित होती हैं। और राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष कौन होता है? राज्यपाल होता है। नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। कार्यकाल जो होता है वो पाँच वर्ष होता है। वेतन की बात की जाए तो वेतन एक लाख दस हज़ार रुपये राज्यपाल का होता है। और कहाँ से दिया जाता है? ये राज्य की संचित निधि से राज्यपाल को दिया जाता है। न्यूनतम आयु आयु है राज्यपाल बनने की थर्टी फाइव वर्ष, वो राष्ट्रपति की भी आपकी थर्टी फाइव वर्ष थी। और कोई राज्यपाल अपने पद पे कब तक रह सकता है, वो भी राष्ट्रपति की इच्छा तक ही अपने पद पर रह सकता है।
जैसे जो राष्ट्रपति होता है वो लोकसभा में दो लोगों को मनोनीत करता है और ये मनोनीत करता है और ये कहाँ से होते हैं? ये एंग्लो इंडियन होते हैं। वैसे ही राज्यपाल विधानसभा में, राज्य की विधानसभा में एक व्यक्ति को मनोनीत कर सकता है आंग्ल भारतीय, जो कि एंग्लो इंडियन होंगे। अब राज्यपाल बनने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो ये थी आपकी सरोजनी नायडू। और राज्यपाल का जो अध्यादेश है वो कितने समय तक जारी रहता है? छः हफ्ते तक। सेम राष्ट्रपति का अध्यादेश भी छः हफ्ते तक ही जारी रहता है। तो राष्ट्रपति को जैसे महाभियोग से हटा सकते हैं, तो क्या राज्यपाल को भी, राज्यपाल पे भी महाभियोग लगता है, इम्पीचमेंट लगता है? तो नहीं, राष्ट्र राज्यपाल को महाभियोग से नहीं हटाया जा सकता। इसे हटाने की पावर किसके पास होती है? सीधा राष्ट्रपति के पास। अब है मुख्यमंत्री। तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल। जैसे विधानसभा में जो बहुमत दल होता है वो एमएलए अपने में से एक नेता का चुनाव करते हैं और उसको नियुक्त करता है राज्यपाल एज अ मुख्यमंत्री। जैसे जो प्रोसीजर प्रधानमंत्री की है, सेम राज्य में वही मुख्यमंत्री की है। अब अगर प्रथम महिला मुख्यमंत्री की बात की जाए तो वो कौन थी? सुचेता कृपलानी। और कहाँ से थी? यूपी से थी। और सर्वाधिक दिनों तक जो मुख्यमंत्री रहे हैं अभी तक वो हैं ज्योति बसु। और प्रथम दलित मुख्यमंत्री कौन बनी है अभी? वो बनी है सुश्री मायावती, ये भी उत्तर प्रदेश से ही थी। अब आता है विधान परिषद। तो विधान परिषद सारे राज्यों में नहीं है, कुछ राज्य हैं जहाँ पे विधान परिषद है, सब बाकी जगह विधानसभा होती है और कुछ कुछ राज्यों में विधान परिषद है। तो कौन से वो राज्य हैं जहाँ पे विधान परिषद है? तो पहले जो थी वो सात राज्यों में विधान परिषद थी। आंध्र प्रदेश, बिहार, जम्मू कश्मीर, कर्नाटक, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश और तेलंगाना। इसको आते बी यू मक से याद कर सकते हैं। लेकिन अब क्या हुआ, जम्मू कश्मीर हमारा केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, तो केंद्र शासित प्रदेशों में विधानसभा का प्रावधान नहीं है, तो जम्मू कश्मीर से विधानसभा विधान परिषद हट चुकी है। इसके अलावा क्या हुआ है कि आंध्र प्रदेश ने भी अपने यहाँ से विधान परिषद हटाने की बात रखी है और ये लोकसभा और राज्यसभा में ये विधेयक चल रहा है। जिस दिन ये पारित हो जाएगा, राष्ट्रपति के सिग्नेचर वहाँ हो जाएंगे, तो यहाँ से भी आंध्र प्रदेश से भी विधान परिषद खत्म हो जाएगी। और जो तीन नए राज्य हैं, राजस्थान, असम और उड़ीसा, ये तीन राज्य हैं, ये अपने यहाँ विधान परिषद के लिए विधान परिषद के लिए ये तीनों राज्य भी आ रहे हैं उस लिस्ट में कि यहाँ पे भी विधान परिषद होगी। अब सदस्यों की कम से कम संख्या कितनी होनी चाहिए विधान परिषद में? वो होनी चाहिए फोर्टी। और सर्वाधिक संख्या विधान परिषद में सदस्यों की संख्या कितनी है? उत्तर प्रदेश।
तो जैसे केंद्र में हमारी राज्यसभा होती है, उससे मिलता जुलता राज्य में विधान परिषद होती है। जैसे राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता, वैसे ही विधानसभा को भंग नहीं किया जा सकता। आपकी कम से कम संख्या तो होती है फोर्टी और अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है विधानसभा, विधान परिषद की? विधानसभा के जितने सदस्य हैं उस स्टेट में उसका वन बाई थ्री अधिकतम संख्या हो सकती है। कार्यकाल इनका भी छः वर्ष होता है राज्यसभा की भांति। न्यूनतम आयु सीमा तीस वर्ष होती है, जबकि विधानसभा में ये ट्वेंटी फाइव वर्ष है। और प्रत्येक दो वर्ष क्या बाद क्या होता है, एक बटे तीन यानी वन बाई थ्री जो सदस्य होते हैं वो अवकाश ग्रहण कर लेते हैं। इसका कोरम भी आपका वन बाई थर्ड है, एक बटे दस है। ये क्वेश्चन तो फिक्स है, किसी का भी कोरम पूछा जाए, मैंने बताया था कि ए आर ओ में पूछा गया था, एक बटे दस होता है। और बैठक जो दो सत्रों के बीच का अधिकतम समय होता है वो कितना होता है, छः महीने। तो एक एक साल में कम से कम कितनी बैठकें होनी चाहिए, दो। और जो सदस्य हैं वो कहाँ कहाँ से लिए जाते हैं विधान परिषद के लिए, तो वन बाई थर्ड सदस्य विधानसभा से, वन बाई थर्ड स्थानीय निकायों से, वन बाई सिक्स एक बटे छः सदस्य मनोनीत किए जाते हैं और एक बटे बारह सदस्य विश्वविद्यालय के स्नातकों द्वारा चुने जाते हैं। और एक उसके अलावा फिर एक बटे बारह सदस्य माध्यमिक और कॉलेज, माध्यमिक स्कूलों और कॉलेज और विश्वविद्यालय के शिक्षकों द्वारा चुने जाते हैं। सेम जैसे राज्यसभा के पास धन विधेयक की कोई पावर नहीं है, वो केवल चौदह दिन अपने पास रख सकता है उसे, और अगर लौटाएगा तो ठीक है, नहीं लौटाएगा तो भी वो विधेयक पारित हो जाता है। सेम विधान परिषद को भी चौदह दिन अपने धन विधेयक को अपने पास रखने की पावर है। साधारण विधेयक को ये चार माह तक अपने पास रोक के रख सकता है। अब अब विधान परिषद हो गया, अब आता है विधानसभा। राज्यों में जो विधानसभा होती है तो राज्य की जो विधायिका होती है, जैसे केंद्र में होता है लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, सेम राज्य में होता है राज्य की विधायिका में राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद। अधिकतम संख्या विधानसभा के सदस्यों की हो सकती है 500 और न्यूनतम संख्या हो सकती है 60। लेकिन जो है सिक्किम, गोवा और मिजोरम 40 और पौंडीचेरी, ये इसके अपवाद हैं, एक्सेप्शनल केस हैं कि यहाँ जो विधानसभा के सदस्यों की संख्या है वो 60 से कम है। और सर्वाधिक संख्या यूपी में है, उत्तर प्रदेश में है 403। कार्यकाल इनका भी पाँच वर्ष होता है लोकसभा के सदस्यों की तरह। और जैसे लोकसभा का कार्यकाल एक साल तक बढ़ाया जा सकता है, कब बढ़ाया जा सकता है? जबकि राष्ट्रीय आपातकाल हो। इसका विधानसभा का कार्यकाल भी एक साल तक बढ़ाया जा सकता है। और ऐसी कौन सी राज्य की विधानसभा थी जो अपना पाँच वर्ष का कार्यकाल पूर्व होने से पहले ही खत्म हो गई थी, उसका विघटन हो गया था? केरल की विधानसभा। और न्यूनतम आयु कितनी है? 25। कोरम इसका भी वन बाई टेन है।
और विधानसभा का जो अध्यक्ष होता है उसको, उसका चुनाव कौन करता है? तो विधानसभा के सदस्य यानी जो एमएलए होते हैं, ये उसके अपने जो नेता होता है, अध्यक्ष होता है, उसका चुनाव करते हैं। तो जैसे लोकसभा में प्रोटेम स्पीकर बनता है, वैसे ही विधानसभा का भी अस्थायी प्रोटेम स्पीकर बनता है। उसकी जो नियुक्ति की जाती है वो किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल के द्वारा। अब अगर विधानसभा अध्यक्ष की बात की जाए तो क्या उसे शपथ ले, शपथ ली जाती है, किसके द्वारा शपथ दिलाई जाती है? तो उसे शपथ की आवश्यकता नहीं होती है। त्यागपत्र अगर विधानसभा अध्यक्ष दे, दे तो किसको देगा? विधानसभा उपाध्यक्ष को। जैसे कि लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा उपाध्यक्ष को देता है, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को देता है, वैसे ही विधानसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र विधानसभा उपाध्यक्ष को देगा। अब क्वेश्चन है कि विधानसभा अध्यक्ष को कैसे हटा सकते हैं। जैसे लोकसभा के स्पीकर को हटाने की प्रोसेस होती है कि जो लोकसभा के सदस्य होते हैं वो साधारण बहुमत पारित करते हैं, वैसे ही विधानसभा के अध्यक्ष को हटाने के लिए भी विधानसभा के सदस्य साधारण बहुमत पारित करते हैं, लेकिन इससे पहले उनको चौदह दिन पहले सूचना देनी पड़ती है। तो ये चौदह दिन का जो दिन है, चौदह दिन है, ये फिक्स है। जब हम इम्पीचमेंट कर रहे हैं या फिर महाभियोग लगा रहे हैं, उसमें भी चौदह दिन की सूचना देनी पड़ती है। किसी को भी हटाने से पहले चौदह दिन की सूचना देनी पड़ती है। अब जो विधानसभा का सत्रावसान होता है वो किसकी आज्ञा से होता है? राज्यपाल की आज्ञा से। धन विधेयक, कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसकी, इसको कौन प्रूफ करेगा कि ये धन विधेयक है नहीं? इसको करेगा विधानसभा अध्यक्ष। जैसे वहाँ लोकसभा अध्यक्ष बता रहा था कि निम्न विधेयक धन विधेयक है, विधानसभा में विधानसभा अध्यक्ष करता है। अब अगर विधानसभा में किसी भी दल का जो निर्वाचित सदस्य होते हैं ये आपस में क्या करते हैं, दल बदल अगर करें तो कौन सा जो अमेंडमेंट था, कौन सा संशोधन था जिसने इस पे प्रतिबंध लगाया था? तो ये था 52वां संशोधन, ये इम्पोर्टेंट है, बावनवा संशोधन दल बदल से संबंधित है। और कौन सी अनुसूची में है? दसवीं, दा से दस दल बदल और दा से दसवीं अनुसूची में ये दल बदल आया हुआ है। और यहाँ uttarakhand में भी ऐसा केस हुआ था 2016 में, जब कांग्रेस के बहुत सारे विधायक बीजेपी में चले गए थे तो कांग्रेस की सरकार गिर रही थी, उस टाइम पे इमरजेंसी भी लगी थी, यहाँ पे राष्ट्रपति शासन भी लगा था, तो वो केस यहीं पे हुआ था। अब है हमारे पास कि आयोग और परिषदें, कौन-कौन से जो आयोग है जो हमें ध्यान रखने एग्जाम के पर्पज से इम्पॉर्टेंट है। सबसे पहला आता है योजना आयोग। तो 2014 से 15 से पहले, यानी कि 1 जनवरी 2015 से पहले 2014 तक योजना आयोग होता था और इसका जो मुखिया होता था वो होता था प्रधानमंत्री।
अब योजना आयोग का नाम चेंज करके हो गया है नीति आयोग। और नीति आयोग कब बना है आपका? 1 जनवरी 2015 से। और नीति आयोग का अध्यक्ष भी कौन है? प्रधानमंत्री। तो नीति आयोग कब बना था? मोदी जी के टाइम पे। तो अगर नीति आयोग का प्रथम अध्यक्ष की बात की जाए तो ये होंगे आपके नरेंद्र मोदी। और योजना आयोग का अगर प्रथम अध्यक्ष की बात की जाए तो जो सबसे पहला प्रधानमंत्री होगा तो हो गया जवाहरलाल नेहरू। क्षेत्रीय परिषदों का गठन किस आ, कौन करता है? तो ये करता है हमारा राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के द्वारा क्षेत्रीय परिषदों का गठन किया जाता है। क्षेत्रीय परिषदों का अध्यक्ष कौन होता है? केंद्रीय गृह मंत्री। तो वर्तमान में जो गृह मंत्री हैं अमित शाह जी, ये क्या हो गए? क्षेत्रीय परिषदों के अध्यक्ष हो गए। और जो इसका सृजन किया जाता है ये एक संसद में कानून बनाकर किया जाता है कि दोनों सदनों में आपका आ, कोई भी विधेयक पारित होगा और उसके बाद जाएगा वो राष्ट्रपति के पास साइन होने के लिए। प्रावधान कब आया था इसका? 1956 में। एक होता है योजना आयोग और दूसरा होता है राष्ट्रीय विकास परिषद। इसका जो अध्यक्ष होता है वो भी प्रधानमंत्री होता है। यानी कि दो चीज़ें, योजना आयोग और राष्ट्रीय विकास परिषद, दोनों का अध्यक्ष कौन होगा? प्रधानमंत्री। और राष्ट्रीय विकास अध्यक्ष का काम क्या होता है? पंचवर्षीय योजनाएं जो भी आती थी उनको अंतिम अनुमोदन देने का काम क्या होता था? राष्ट्रीय विकास परिषद का होता था। अब अगला आता है वित्त आयोग। तो वित्त आयोग को क्या कहा जाता है? और वित्त आयोग का दूसरा नाम है पंचवार्षिक निकाय। और इसका काम क्या होता है? केंद्र और राज्य यानी कि सेंटर और स्टेट के बीच जो भी धन होता है या राजस्व होता है उसका जो वितरण किया जाता है वो वित्त आयोग के द्वारा किया जाता है। वित्त आयोग की जो स्थापना की जाती है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अध्यक्ष की नियुक्ति भी राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। और कितने समय के लिए इसका जो अध्यक्ष या सदस्य होते हैं? 5 वर्ष के लिए। और कितने टोटल इसमें सदस्य होते हैं? तो एक अध्यक्ष होता है और 4 सदस्य वित्त आयोग में होते हैं। प्रथम अध्यक्ष जो थे वित्त आयोग के केसी नियोगी जी थे। और वर्तमान जो भी जिस पोस्ट में है उसकी लिस्ट आपको अलग से मिलेगी। फिर है कि अखिल भारतीय सेवाएं जो होती हैं इनका सृजन कैसे होता है? तो राज्यसभा में 2/3 बहुमत पारित करके अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन होता है, केवल राज्यसभा में। इस क्वेश्चन को ध्यान रखिए, जो थोड़ा अलग है उसको ध्यान रखते हुए चलिए। और प्रथम भारतीय लोक प्रशासन संस्थान की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी मार्च 1954 में। और भारतीय पुलिस सेवा यानी कि आईपीएस का प्रशिक्षण केंद्र कहाँ है? ये है हैदराबाद में। सिविल सेवाओं का भारतीयकरण किसने किया था?
लॉर्ड लिटन ने। अब एक जो आयोग आया था राजमन्नार आयोग, इसने क्या करा था, राजमन्नार आयोग ने जो सिफारिश की थी इसने बोला था कि आईएएस यानी कि भारतीय प्रशासनिक सेवा और आईपीएस भारतीय पुलिस सेवा, इन दोनों को समाप्त कर देना चाहिए। तो इन दोनों को समाप्त करने की सिफारिश जो की थी वो राजमन्नार आयोग ने की थी। संघ लोक सेवा आयोग का जो अध्यक्ष होता है उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और उसकी जो पदावधि होती है कितने टाइम तक वो अपने पद में रहेगा, या तो छः वर्ष या फिर सिक्सटी फाइव वर्ष की आयु पूरी करने तक। त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है और जो वार्षिक प्रतिवेदन, वार्षिक अपनी रिपोर्ट रहती है वो भी वो राष्ट्रपति को ही देता है। अभी एक पहले भी क्वेश्चन आया था कि जो इसका अध्यक्ष बन सकता है, एक तो मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन बन सकता है, वो भी बन सकता है आपका कि भारत का कोई भी सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश। उसके अलावा संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष भी यही बन सकता है, भारत का मुख्य सेवानिवृत्त कोई भी मुख्य न्यायाधीश। और किसके तहत, राष्ट्रीय मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम 1993। अब एक मंडल आयोग, इसको द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग भी कहा जाता है और ये किसके टाइम पे आया था, ये आया था मोरारजी देसाई के समय में। अब है निर्वाचन आयोग। निर्वाचन आयोग आर्टिकल कौन सा है, आर्टिकल 324। इनके लिए दो समितियां बनी थी, एक बनी थी तारकुंडे समिति और दूसरी बनी थी गोस्वामी समिति। तो क्वेश्चन बनता है कि तारकुंडे समिति किससे संबंधित है, तो निर्वाचन आयोग या फिर निर्वाचन आयोग से संबंधित समिति का नाम बताइए, तारकुंडे या फिर गोस्वामी समिति। इनका काम क्या था, इन्होंने बोला था कि चुनाव व्यवस्था में जो सुधार होने चाहिए उसको बताया था इन दोनों समितियों ने। अब भारत में जो निर्वाचन पद्धति ली गई है वो कहाँ से ली गई है, ब्रिटेन से। एक क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय मताधिकार दिवस कब मनाया जाता है, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, एआरओ में भी पूछा गया था ये। तो ये होता है आपका 15 फरवरी को। और मुख्य निर्वाचन आयोग आयोग की नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति। परिसीमन आयोग का अध्यक्ष जो होता है वो भी कौन होता है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त। अब अगर कोई भी दल क्षेत्रीय दल है या फिर राष्ट्रीय दल है, ये इनको दर्जा कौन प्राप्त, कौन देगा इनको कि ये क्षेत्रीय दल है या फिर राष्ट्रीय दल है, ये देता है चुनाव आयोग। और मध्यावधि चुनाव कब किए जाते हैं, जबकि समय पूर्ण होने से पहले ही लोकसभा भंग हो जाए। तो कहाँ की लोकसभा, कहाँ की, अभी आपने देखा था कि विधानसभा भंग हुई थी, वो कहाँ की हुई थी, केरल की सबसे पहले हुई थी। जो विधानसभा भंग कहाँ की हुई थी, केरल की।
सार्वजनिक आधार पर सबसे पहला चुनाव कब हुआ था? 1952 में। और चुनाव दिन, चुनाव में मतदान की उम्र कितनी है? मतदान की उम्र 18 है। पहले ये 21 थी, लेकिन 1989 में इसको चेंज करके 18 कर दिया गया। और ये संशोधन बहुत इंपॉर्टेंट है। ये संशोधन कौन सा था? इकसठवां। तो क्वेश्चन बनता है कि किस संशोधन में चुनाव, मतदान की उम्र 21 से 18 की गई है और ईयर क्या है? 1989। चुनाव प्रचार कब बंद किया जाता है? तो चुनाव प्रचार हमारा इलेक्शन होने के 48 आवर्स पहले, 48 घंटे पहले बंद किया जा सक, किया जाता है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है, उसका वेतन कितना होता है? नब्बे हज़ार। और जो अन्य होते हैं उनका हमारा, उनका वेतन होता है एटी थाउजेंड। अगर पदावधि की बात की जाए तो छः वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष की आयु पूर्ण करने से पहले। अब एक और समिति आई थी आपकी, दिनेश गोस्वामी समिति। इसके हिसाब से क्या हुआ था, सबसे पहले इसने ईवीएम का प्रयोग करने पे सपोर्ट जो बल दिया था वो किसने दिया था? ईवीएम का प्रयोग होना चाहिए, दिनेश गोस्वामी समिति या निर्वाचन चुनाव, निर्वाचन सुधारों से रिलेटेड थी। और जो ईवीएम का प्रथम प्रयोग किया गया था वो किया गया था 1997 में। एक क्वेश्चन बनता है कि जमानत राशि, आपने भी सुना होगा जमानत राशि जब्त हो गई, तो वो जमानत राशि जब्त कब होती है? जब कोई भी जो कैंडिडेट होता है उस वो टोटल मत का एक बटे छः, वन बाई सिक्स से मत प्राप्त नहीं कर पाता, यानी कि जमानत राशि बचाने के लिए कितना मत प्राप्त करना जरूरी है? एक बटे छः, वन बाई सिक्स। अब है हमारा केंद्र राज्य संबंध। तो केंद्र राज्य संबंध में आपकी तीन आपकी जो सूचियां आती है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। इनमें कौन-कौन से विषय आते हैं इनके अंतर्गत, उसका आप पहले ही शॉर्ट ट्रिक से आप उसको कर चुके हो, उसके बारे में आज मैं बात नहीं करूंगी। अब केंद्र राज्य संबंध कौन सी सूची के अंदर आता है? ये आता है सातवीं अनुसूची के अंदर, सात, सेवन्थ शेड्यूल के अंदर। एक आयोग बना था सरकारिया आयोग, तो ये किससे रिलेटेड था? क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया, सरकारिया आयोग किससे संबंधित है? तो केंद्र राज्य संबंध से, केंद्र और राज्य की सरकार से आप इसे याद कर सकते हो, केंद्र राज्य संबंध का सरकारिया आयोग। राजमन्नार एक समिति बनी थी, ये बनी थी 1971 में, 1971 में, और ये तमिलनाडु राज्य में बनी थी। और किसके लिए बनी थी? केंद्र और तमिलनाडु राज्य के बीच संबंध के लिए बनी थी।
अवशिष्ट कुछ शक्तियाँ होती हैं या अवशिष्ट अधिकार होते हैं, उन पे, उन विषय पे जो होता है किसका अधिकार होता है, वो होता है केंद्र का अधिकार। जबकि केंद्र सूची में जो विषय होते हैं उस पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र के पास, राज्य की सूची के राज्य के पास, और समवर्ती में जो होता है वो केंद्र तथा राज्य दोनों के पास होता है। लेकिन अवशिष्ट शक्तियों का अधिकार किसके पास होता है? केंद्र के पास। अभी मैंने बताया आपको कि राज्य सूची पर आ, कानून बनाने का अधिकार राज्य के पास है, लेकिन एक कंडीशन होती है, ये अधिकार संसद के पास चला जाता है, यानी कि लोकसभा राज्यसभा के पास, केंद्र के पास। ये कब जाता है? जबकि अंतर्राष्ट्रीय संधि या फिर समझौते को लागू करना होता है। इस कंडीशन में राज्य सूची पे अधिकार, कानून बनाने का अधिकार संसद को चला जाता है। अब एक क्वेश्चन बनता है कि क्या कोई राज्य किसी विदेशी राष्ट्र या फिर अंतर्राष्ट्रीय संगठन से ऋण ले सकता है? तो नहीं, विदेशी राज्यों को ये पावर नहीं होती है कि वो विदेशी राष्ट्र या फिर अंतर्राष्ट्रीय जो ऑर्गेनाइजेशन होते हैं उनसे ऋण ले सके। समवर्ती सूची पे कानून बनाने का अधिकार केंद्र और राज्य दोनों को है। पंचायती राज किसके अंतर्गत आता है? ये आता है राज्य सूची के अंतर्गत। और सबसे पहला जो पंचायती राज बना था वो कहाँ बना था? राजस्थान में बना था, 2 अक्टूबर 1959 को राजस्थान के नागौर नामक स्थान पर। और शिक्षा को जो राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में कब जोड़ा गया था, कौन से अमेंडमेंट के तहत या फिर कौन से संशोधन में? बयालीसवां संशोधन। मैंने आपको बताया है बयालीस और चवालीस तो बहुत इंपॉर्टेंट संशोधन है। तो बयालीस में शिक्षा को हटाकर, शिक्षा को राज्य से, राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में जोड़ दिया था। अब केंद्र और राज्य के बीच विवाद का कौन सा ऐसा पद है जो कि केंद्र और राज्य के बीच विवाद का कारण बनता है? तो ये है राज्यपाल का पद। अब राज्यपाल क्या होता है, इसकी इसको पूरी पावर होती है राज्य की, लेकिन राज्यपाल आता किसके अंडर में है, ये बनता क्या है? ज़्यादातर केंद्र में जिसकी सरकार होती है वो अपने अपने जो राज्यपाल होते हैं वो वहाँ के राज्यों में भेज सकते हैं। और इसको जो अपॉइंट करता है, नियुक्त करता है, वो कौन करता है? राष्ट्रपति। तो ये ज़्यादातर विवादों का कारण बनता है राज्यपाल का पद। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि किसी राज्य में दूसरी पार्टी की सरकार है लेकिन केंद्र की सरकार वहाँ पे अपना राज्यपाल भेज सकती है। जैसे कि आप महाराष्ट्र का एग्जाम्पल ले लीजिए, वहाँ पे उद्धव ठाकरे जी की, उद्धव ठाकरे की सरकार है जिसने कि कांग्रेस से गठबंधन किया है, लेकिन वहाँ पे राज्यपाल कौन सा है? भगत सिंह कोश्यारी, जो कि बीजेपी के थे पहले।
अब है हमारा राजभाषा। तो राजभाषा कौन सी, आधिकारिक भाषा कौन सी ली गई है भारतीय संघ की राजभाषा, वो है हिंदी। और कौन सा अनुच्छेद, कौन सा आर्टिकल पहले ही बताया था, 343 फर्स्ट। तो हिंदी का अनुच्छेद कौन सा है आपको, ये हिंदी का क्वेश्चन भी है, हिंदी सब्जेक्ट में भी आपको पूछा जा सकता है कौन से अनुच्छेद के तहत, 343। और लेकिन शासकीय प्रयोजनों में क्या होता है कि अंग्रेजी का प्रयोग किया जाता है। और कब तक कर सकते हैं इसको, अंग्रेजी का प्रयोग कब तक किया जा सकता है, अनिश्चित काल के लिए, कोई तिथि निश्चित नहीं है कि तब इतने ही तिथि तक हमको अंग्रेजी का प्रयोग करना है। संविधान में संघ की राजभाषा हिंदी है। मान्यता कब मिली थी इसे, 14 सितंबर 1949 को। और राजकीय भाषा आयोग का गठन कब किया था, ये हुआ था 1959 में बीजी खेर की अध्यक्षता में। और उर्दू को प्रथम राजभाषा कौन से राज्य ने बनाया था, जम्मू और कश्मीर। वर्तमान में अब जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में आ गया है। उसके बाद है कि uttarakhand की दूसरी राजकीय भाषा कौन सी है, पहली तो है हमारी हिंदी और दूसरी है संस्कृत। तो uttarakhand की ये आपको क्वेश्चन विशेषता ध्यान रखना है कि uttarakhand की दूसरी राजकीय भाषा संस्कृत है। अब आता है आपका आपात उपबंध। आपात तो तीन आपके पास आर्टिकल हैं, तीन अनुच्छेद हैं, 352, फिर 4 छोड़ेंगे 356 और फिर है आपका 360। तीनों में आपका क्या है, आपातकाल है। अब तीन टाइप के आपातकाल उत-, भारत में लगाए जा सकते हैं हमारे जो संविधान में दिए गए हैं। सबसे पहला है आपका राष्ट्रीय आपात, ये है आपका 352 में। फिर है आपका, अ, राष्ट्रपति शासन, प्रेसिडेंट रूल 356 में, और तीसरा आपका वित्तीय आपात 360 में। तो राष्ट्रीय आपात कब लगता है, जबकि युद्ध हो या फिर कोई बाह्य आक्रमण हो जाए या फिर देश में सशस्त्र विद्रोह हो जाए। तो पहली बार जो राष्ट्रीय आपातकाल लगा था वो लगा था 26 अक्टूबर 1962 में, जब चीन ने भारत पे आक्रमण कर लिया था, तो पहली बार तब लगा था। दूस-, यानी ये केवल 352 वाले की बात हो रही है राष्ट्रीय आपात की। दूसरी बार लगा था हमारा 3 दिसंबर 1971 में, 71 में, पहला 62 में है, फिर 71 में है, और तीसरा लगा है आपका 1975 में। लेकिन 1975 में युद्ध की वजह से नहीं हुआ था, ये आंतरिक अशांति के कारण हुआ था इंदिरा गांधी के समय में। और पहली बार जब आपातकाल लगा था उस टाइम पे राष्ट्रपति कौन थे हमारे, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, और प्रधानमंत्री थे प्रधानमंत्री थे हमारे लाल बहादुर शास्त्री जी। अब राष्ट्रपति शासन की घोषणा कब होती है? तो जब राज्य का राज्यपाल रिपोर्ट दे दे कि यहाँ पे शासन चलाना मुश्किल है, तब हो जाता है उस राज्य में राष्ट्रपति शासन। और प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कहाँ लगा था? ये लगा था पेप्सू राज्य में। अभी मैं बताऊंगी कि पेप्सू राज्य क्या है। पेप्सू तो आपने कभी सुना नहीं होगा। ये लगा था आपका 20 जून 1951 में। तो पटियाला उस टाइम पे पटियाला और ईस्ट पंजाब स्टेट यूनियन का एक ही राज्य होता था। अब तो पंजाब राज्य अलग है। तो पटियाला और ईस्ट पंजाब स्टेट यूनियन को पेप्सू कहा जाता था, P E S PEPSU, Patiala and East Punjab state union. तो सबसे अधिक जो राष्ट्रपति शासन लगा है वो कहाँ लगा है? ये लगा था हमारा जम्मू एंड कश्मीर में। अब हृदयनाथ जो कुंजरू जी थे, इन्होंने बोला था कि जो राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार होता है ये संविधान के साथ धोखा है, मतलब कि राष्ट्रपति शासन नहीं होना चाहिए। और ये क्वेश्चन एक बहुत बार बना है, एक क्वेश्चन कि ऐसा कौन सा आपातकाल है जो अभी तक नहीं लगा है? तो वित्तीय आपात, यानी कि 360 अभी तक भारत में कभी भी नहीं लगा है। अब है राजनीतिक दल। तो भारत में किस तरीके की राजनीतिक दल की व्यवस्था है? बहुदलीय। ये तो आपने देखा होगा कि यहाँ पे बहुत सारे दल हैं। और पहले भी बताया मैंने क्वेश्चन कि कोई भी राजनीतिक दल राष्ट्रीय है या फिर क्षेत्रीय या प्रादेशिक बोल सकते हैं, ये कौन डिसाइड करता है? निर्वाचन आयोग। तो राजनीतिक जो दल होता है उसको राष्ट्रीय दल के रूप में कैसे मान्यता मिलती है, कौन सी शर्तें होती हैं? तो उसके लिए जो शर्तें हैं वो ये है कि या तो चार या अधिक राज्यों में उसे राज्य स्तर की मान्यता मिले। ये कब होता है? ये शर्तें जो हैं ये है कि राष्ट्र जो राजनीतिक दल है उसे राष्ट्रीय दल के रूप में कब मान्यता मिलती है। तो या तो वो चार या अधिक राज्यों में राज्य स्तर का दल हो, या फिर उसे चार राज्यों में छः टोटल वोट का छः परसेंट से ज़्यादा उसको वोट मिल जाए, या फिर उसको राज्यों में चार लोकसभा सीटों में उसकी जीत हो जाए। तो ये जो है राष्ट्रीय दल बनने के शर्तें होती है। एक तो ये हो गई, दूसरी ये हो गई और तीसरी ये हो गई। दल विहीन लोकतंत्र के पक्ष में कौन थे? जयप्रकाश नारायण जी दल विहीन लोकतंत्र के पक्ष में थे। फिर है कि राजनीतिक दल की स्थापना जिसकी जो भारत से बाहर हुई है, वो कौन सा दल था जिसकी कि भारत से बाहर स्थापना हुई थी? तो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी। और कहाँ हुई थी? ताशकंद में। ताशकंद कहाँ है आपका? रूस में।
पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार कब बनी थी, कौन से स्टेट में बनी थी? तो केरल में बनी थी 1977 में। अब है आपका पंचायती राज व्यवस्था। तो जो स्थानीय सुशा-, स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है लॉर्ड रिपन को। रिपन लिटन आपने पहले हिस्ट्री में भी पढ़े हैं, तो स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन को। अब ये जो पंचायती राज व्यवस्था है, गांव में पंचायती राज और नगरों में नगर पालिका वगैरह, ये कौन से भाग के अंदर आता है? तो ये है भाग 9 में। और कौन से संशोधन था, कौन सा अमेंडमेंट था जिसमें ये आया था? तो 73वां संशोधन और 74, 73 और 74, ये संशोधन आपको रखने, याद रखने हैं। 73 में आया था नगर पं-, सॉरी पंचायती राज और 74 में आया था आपका नगर पालिका। और किसके टाइम पे ये संशोधन हुए थे? तो ये पीवी नरसिम्हा राव के टाइम पे हुए थे। पंचायती राज जो है वो किस पे आधारित है? तो ये है सत्ता के विकेंद्रीकरण पर, यानी डिसेंट्रलाइजेशन पे ये आधारित है। पंचायत चुनाव कराने का निर्णय कौन लेता है? राज्य सरकार लेती है। प्रथम पंचायती राज कब हुआ था? मैंने आपको बताया था राजस्थान के नागौर में 1959 में। प्रथम, अब प्रथम सबको पता है, तो द्वितीय ज़्यादातर पूछ दिया जा रहा है, तो दूसरा कब, या फिर कई बारी ऑप्शन में राजस्थान ना देकर आंध्र प्रदेश दिया जाता है, क्योंकि राजस्थान के बाद आंध्र प्रदेश में हुआ था, तो दूसरा कहाँ हुआ था? आंध्र प्रदेश में। सामुदायिक विकास कार्यक्रम, इसका प्रारंभ हुआ था आपका 2 अक्टूबर 1952 में, 1952 में ये शुरू हुआ था। और इसी कार्यक्रम के तहत एक योजना शुरू की थी, सामुदायिक विकास योजना, ठीक एक साल बाद 2 अक्टूबर 1953 में। लेकिन ये सफल नहीं रहा, असफल हुआ। क्यों, किस वजह से वो असफल हुआ? अशिक्षा की वजह से। अब पंचायती राज में दो समितियां आपको ध्यान रखनी है, एक तो बलवंत राय मेहता समिति और दूसरा है अशोक मेहता समिति। ये दो समितियां देखनी है आपको, बलवंत राय समिति और अशोक मेहता समिति। बलवंत राय समिति ने, बलवंत राय मेहता समिति ने लोकतंत्र के विकेंद्रीकरण पे जोर दिया था और इसकी समीक्षा करने के लिए या पंचायती राज व्यवस्था की समीक्षा करने के लिए जो समिति बनी थी वो बनी थी अशोक मेहता समिति। अब जो पंचायती राज होता है उसका निम्न स्तर कौन सा होता है? ग्राम सभा व ग्राम पंचायतें। और न्यूनतम आयु, कोई भी पंचायत का चुनाव कब लड़ सकता है? 21 वर्ष का जब वो हो जाता है तो पंचायत चुनाव लड़ सकता है। अब इसमें एक क्वेश्चन है कि पहला नगर निगम कहाँ बना था? तो पहला नगर निगम चेन्नई में बना था।
1957 में बलवंत राय मेहता समिति ने तीन स्तर के पंचायती राज की सिफारिश की थी। और ऐसा कौन सा प्रदेश है जहाँ पे पंचायती राज नहीं है तो अरुणाचल प्रदेश में। और पंचायती राज का निम्न स्तर तो ग्राम सभा या ग्राम पंचायतें हैं, और उच्च स्तर की बात की जाए तो ये है जिला परिषद। अब अगर uttarakhand की बात की जाए तो महिलाओं को कितना जो है आरक्षण मिला हुआ है पंचायती चुनाव में, तो ये है फिफ्टी परसेंट। पहले ये ते, ते, तीस था, अब ये फिफ्टी हो गया। और किसके टाइम से हुआ था ये क्वेश्चन बनता है, दो हज़ार आठ में भुवन चंद खंडूड़ी के टाइम पे ये फिफ्टी परसेंट हो गया था। अब यहाँ पे कुछ आपको भारतीय राज व्यवस्था में प्रथम ये दिए हुए हैं कि प्रथम राष्ट्रपति कौन था, उपराष्ट्रपति कौन था, ये सारे आपको देखने हैं कि प्रथम कौन था। जो वर्तमान में है उनकी लिस्ट भी मैं अलग से आपको दूंगी, सारे आपको यहाँ पे पूरी एक लिस्ट है, इसे आप खुद पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। और प्रमुख तिथियां कि पहला आम चुनाव कब हुआ था, पहला वित्त आयोग का गठन कब है, नीति आयोग, ये सारे यहाँ पे दिए हुए हैं। तो जो आपका पॉलिटी वाला पोर्शन है, संविधान वाला पोर्शन है, सब हो चुका है। बस आपका एक तो अनुच्छेद और संशोधन अमेंडमेंट, इसकी लिस्ट आपको अलग से मिलेगी, वो आपको खुद से याद करनी है। उसमें कुछ ऐसा तो है नहीं कि मैं पढ़ूँ उसको, आपको उसको खुद से ही याद करना है। इंपॉर्टेंट बस आपको पता चल जाए कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है। ये सारी आपको एक लिस्ट आप अलग से मिलेगी। बाकी जितना भी संविधान के अंदर होता है या जितने क्वेश्चन आ सकते हैं वो सारे आपके इस पीडीएफ में कवर हो गए हैं। अब हम आपको मिलेंगे अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, good luck for your exam. आज माता।